आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं हमारे साथ बात अपने देश की। दोस्तों, हर बार की तरह एक नया मुद्दा और एक नया विषय लेके मैं आपके बीच आता हूं और उस विषय की जो गंभीरता है उस पर चर्चा होती है हमेशा की तरह। तो सबसे बड़ी बात यह है कि आज का जो हमारा मुद्दा मुद्दा है वो मुद्दा है संयुक्त परिवार का। दोस्तों, आप भी जब आपका बचपन रहा होगा तो आपने भी देखा होगा कि बचपन अमूनन दादा दादी, नाना नानी, बुआ चाचा चाचियों के साथ बीतता था और इस संयुक्त परिवार की भावना रिश्तों में होती थी और लोग एक साथ रहते थे, एक साथ जो फंक्शन होते थे, त्यौहार होते थे, उसको एंजॉय करते थे, मज़े करते थे और एक अपनेपन की भावना सभी के बीच में रहती थी। पर आज जिस तरह से संयुक्त परिवार छोटे परिवार में तब्दील हो गया है, जो यहाँ पर केवल और केवल पश्चिम की तरह ही दाम्पत्य जो नीति होती है, दाम्पत्य परिवार होता है, उसकी तरह हमने रहना शुरू कर दिया है। यानी केवल मियाँ बीबी और बच्चा, और जो परिवार है, जो माता पिता है, वो अलग रहते हैं। चाहे विकास की बात करो, चाहे तकनीकी की बात करो और चाहे अव्यवस्था की बात करो, हम के एक ना एक विषय को अपना कारण बना लेते हैं और रहते हैं अकेले, जिसका खामियाजा हमारी आने वाली पीढ़ी को भी भुगतना पड़ता है। और भुगते भी क्यों ना, जो हम करेंगे वही भरेंगे। कहते हैं ना, जैसी करनी वैसी भरनी। और आज ये सिलसिला लगातार चलता चला जा रहा है, पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी, पीढ़ी दर पीढ़ी। क्या होता है संयुक्त परिवार? संयुक्त परिवार जहां पर सारे लोग एक साथ रहते हैं, एक भावना के साथ रहते हैं, एक भावना के साथ काम करते हैं, जहां जिम्मेदारी का बोझ महज एक आदमी पर नहीं रहता, सब उसके बोझ को उठाते हैं। जहां सफाई का बोझ एक आदमी पर नहीं होता, घर के सारे सदस्य सफाई करते हैं। जहां भोजन का बोझ एक स्त्री या एक पुरुष पर नहीं रहता, सारे लोग उसमें सहयोग करते हैं। जहां पर दादा दादी का भी अपना काम होता है और मामा मामी का भी अपना काम होता है, चाचा चाची का भी काम होता है, बुआ फूफा जी का भी काम होता है, और एक भावना पनपती रहती है, वो है अपनेपन की, एकता की। पर आज के समय में जो अपनापन था वो कहीं ना कहीं प्रतिस्पर्धा में तब्दील हो गया है। लोग परिवार में तो रहते हैं पर दूर दूर, दादा दादी अलग, बुआ फूफा अलग और माँ बाप और बच्चा अलग।
नुकसान केवल और केवल होता है आने वाली पीढ़ी को। उसको पता ही नहीं चल पाता है कि जीवन के नैतिक मूल्य क्या है, जीवन का आधार क्या है, समाज क्या है। अरे परिवार ही तो समाज को बनाता है। समाज तभी बनता है जब परिवार जुड़ते हैं, और परिवार को जोड़ता है परिवार का मुखिया। पर जब मुखिया ही परिवार से अलग रहता है तो परिवार को जोड़ने की जो कवायद होती है वो पहले ही खत्म हो जाती है, और आने वाले जो पीढ़ी होती है उसको मिलती है केवल केवल एकांतता। वो एकांतता जो कहीं ना कहीं वो अपने दोस्तों में ढूंढती है, कभी मोबाइल गेम में ढूंढती है, कभी मोबाइल में ढूंढती है, कभी एंटरटेनमेंट में घूमती है, और कभी घूमने फिरने में और नई नई जो आज के समय में पाश्चात्य संस्कृतियां हैं उसमें ढूंढती नजर आती है। क्यों? क्योंकि आज के समय में जो हमने एकांतता अपनी पीढ़ी को दी है उसके जिम्मेदार भी कहीं ना कहीं हम हैं। एकांतता क्यों दे रखी है? क्योंकि हमारे साथ लोग ही नहीं है। परिवार के बच्चों को लोग ही नहीं मिलते हैं जो उनको बोलना सिखाए, उनको चलना सिखाए, उनको खेल सिखाए, उनको जीवन के नैतिक मूल्यों को बताए। और होता भी यही है, आज आप आंकड़े देखेंगे तो आत्महत्या के कारण बन चुके हैं। आदमी अवसाद से मर जाता है और अवसाद छोटे सा भी प्रेशर झेलने की क्षमता नहीं, छोटे सा भी दबाव झेलने की क्षमता आज आम आदमी के अंदर नहीं बची है। जो नई पीढ़ी है उसके अंदर कतई क्षमता नहीं बची है कि वो कि वो आज के समय में जीवन का दबाव, जीवन के संघर्ष को को झेल पाए, उससे संघर्ष कर पाए, उसके साथ एक सामंजस्य बैठा पाए, और आखिरी में आके वो अपनी जीवन लीला को ख़त्म कर लेते हैं, आत्महत्या कर लेते हैं। उसका सबसे बड़ा कारण कहीं ना कहीं एकांतता है। और एकांतता क्यों है? क्योंकि संयुक्त परिवार आज के समय में खत्म हो चुका है। अगर संयुक्त परिवार की बात करें तो ये केवल केवल पहले गांवों तक ही सीमित था, शहरों तक सीमित था। अब गांवों में भी स्थिति कहीं ना कहीं दूर है, क्योंकि गांव के लोग भी अपने बूढ़े बुजुर्ग माता पिता को छोड़ के, अपने परिवार को छोड़ के शहरों में काम करने जाते हैं। अब वो खेती किसानी से अलग कुछ अलग धंधे में या अलग बिजनेस में इन्वॉल्व हो चुके हैं और अपने परिवार को केवल अपना, अपनी बीवी, अपने बच्चों को लेके एक दूसरे शहर में जहाँ पर उनका कोई पूछने जानने वाला भी नहीं है, वहाँ पर परिवार की तरह रहते हैं। छोटा परिवार सुखी परिवार, पर ये उनका मन जानता है कि वो छोटे हैं तो है, पर सुखी है कि नहीं है। क्योंकि जो परिवार संयुक्त परिवार में जो जीवन के नैतिक मूल्य सिखाए जा सकते हैं, जो आधार सिखाए जा सकते हैं, जो जीवन में लड़ने का संघर्ष सिखाया जा सकता है, दबाव झेलने की क्षमता सिखाई जा सकती है, जो दादा दादी के अनुभव हमको सिखाते हैं, वो उन अनुभवों से हम कोसों दूर हो चुके हैं।
जिसका परिणाम हमारे आने वाली पीढ़ी भुगत रही है। और साथ ही साथ एक नई विचारधारा जन्म लेती है कि पिता अलग काम करते हैं, माता अलग काम करती है और बच्चा कहीं किसी पालना गृह में डाल दिया जाता है। पालना गृह जैसे आज की भाषा में हम लोग क्रच बोलते हैं, पालना गृह पड़ता है या डे बोर्डिंग पड़ता है, माँ अलग पिताजी अलग, और शाम तक बच्चा डे बोर्डिंग से आ जाता है, क्योंकि उसकी जो स्कूल होता है वो पाँच घंटे का होता है। चूंकि माता पिता अलग अलग नौकरी करते हैं इसलिए वो बाद में आते हैं। जब बच्चा आता है तब माँ पिता भी आ जाते हैं और तब वो अपनी ज़िंदगी के जो जीवन के या उस दिन के जो बाकी कुछ पाँच छः घंटे बचते हैं, जो कोई वो सोते हुए नहीं, काम करते हुए या बात करते हुए गुजारते हैं, उनको गुजारते हैं। तो बाकी कुछ घंटों में क्या होगा ये किसी को नहीं पता। पहले भी ऐसा नहीं है कि लोग काम करने नहीं जाते थे या माँ बाप काम करने नहीं जाते थे, पहले भी ऐसा होता था कि माँ गृहस्थी के कामों में लगी रहती थी, पिता अपने काम खेती के जाता था या काम करने जाता था या कोई नौकरी व्यवसाय करना जाता था, पर उनके बच्चे होते थे उनके परिवार के बूढ़े बुजुर्गों के पास। जब बूढ़े बुजुर्गों के पास रहते थे तो उनमें भावना आती थी अनुशासन की, उनमें भावना आती थी व्यवस्थाओं की, उनमें भावना आती थी तरीके की, उनमें भावना आती थी एकता की, उनमें भावना आती थी अपनापन की, उनमें भावना आती थी संघर्ष की, उनमें भावना आती थी दबाव से झेलने की, परिस्थितियों से सामंजस्य बैठाने की, अपने आप को आगे बढ़ाने की। आज के समय में आदमी जो मोबाइल पे देखता है वही सीखता है, पर पहले जब माँ बाप होते थे, बूढ़े बुजुर्ग के साथ हम होते थे, तो हमको कहानियाँ सुनाते थे, ऐसे विद्वानों की, ऐसे चरित्र सुनाते थे जिनसे हमारा नैतिक मूल्य का जो है उत्थान होता था और हमारी जो नैतिक शिक्षा, एक विषय भी होता है नैतिक शिक्षा, उसका एक प्रकार से पुनर्गठन होता था और हम नैतिक मूल्यों में बढ़ते थे। वो नैतिक मूल्य जो एक समय पैर छूने से शुरू होता था वो आज केवल और केवल हाय पे आके खत्म हो चुका है। वो नैतिक मूल्य जो एक समय पैर दबाने शुरू होता था वो आज केवल केवल पूछताछ पे खत्म हो जाता है कि क्या तबीयत ठीक है, क्या हालचाल ठीक है। यही विचारधारा की मैं बात कर रहा हूं कि विचारधारा कैसे आती है। विचारधारा आती है हमारे बुजुर्गों से, विचारधारा आती है हमारे बड़े बूढ़ों से, जो हमको सिखाते हैं कि अभिवादन बड़ों का कैसे होता है, अभिवादन मित्रों का कैसे होता है, अभिवादन गुरुओं का कैसे होता है, अभिवादन रिश्तेदारों का कैसे होता है, अभिवादन मित्रों का कैसे होता है और अभिवादन आम दुनिया से कैसा होता है। ये सिखाते हैं हमारे लोग जो हमारे पूर्वज हैं, जो हमारे संयुक्त परिवार के मुखिया हैं।
पर सबसे बड़ी बात यह है कि आज की एकांत जिंदगी में ये सारे अनुभव खत्म हो चुके हैं, ये सारे संस्कार खत्म हो चुके हैं। आज की जो पीढ़ी है वो तो केवल एक बात जानती है कि ये मेरे माँ है, मेरे बाप हैं, ये मेरी बहन है, और जिनसे उनके माता पिता इंट्रोड्यूस करा देते हैं उसको बता देते हैं कि ये तो आपके दादा हैं, दादी है, बस इतना ही उसको ज्ञान होता है। दादा दादी की परंपरा क्या होती है, दादा दादी का प्यार क्या होता है, बुआ का प्यार क्या होता है, ये आज की नई पीढ़ी को नहीं पता। दोस्तों तकनीक आती है, मैं मानता हूं तकनीक लाभ करती है, मोबाइल आई, मोबाइल बड़ी टेक्नोलॉजी है, तमाम चीज़ें बहुत आसान हो गई हैं, पर कहीं ना कहीं आपने इस बात को नहीं सोचा है कि मोबाइल जैसी तकनीकी, मोबाइल जैसी बड़ी जो एक आधुनिकीकरण हुआ है, उससे कहीं ना कहीं आज के समय में एकांतता को भी जन्म दिया है। वो एकांतता जो तमाम अवसादों को जन्म देती है, वो एकांतता जो तमाम आत्महत्या का कारण बनती है, वो एकांतता जो आज नैतिक मूल्यों को खत्म करती है। क्योंकि आज अगर समय में आदमी को अपने आप को गठन करना है, एक मानव जीवन को सफल करना है, तो सबसे पहले उसको संयुक्त परिवार की भावना को समझना होगा। जब तक वो संयुक्त परिवार की भावना को नहीं समझ सकता है, तब तक वो अपने आप को मानव जीवन के रूप में कैसे गठित करेगा? क्योंकि ये सबसे कठिन काम होगा। जब आपको सामाजिक मूल्य नहीं पता, आपको नैतिक मूल्य नहीं पता, आपको सांस्कारिक मूल्य नहीं पता, तो आपको जीवन के मूल्य कैसे पता होंगे? सबसे पहले आपको अपने नैतिक मूल्यों को वृद्धि करनी पड़ेगी, सांस्कारिक मूल्यों को समझना पड़ेगा, सामाजिक मूल्यों को समझना पड़ेगा, तभी आप जीवन के उन पहलू पहलुओं को, उन मूल्यों को समझ पाएंगे जिनका सामना आपको आने वाले भविष्य में होना है, उन संघर्ष को समझ पाएंगे जिनसे आपको लड़ना है। आप लगातार देखते हैं, लगातार मामले आते रहते हैं कि लोग रहते हैं और थोड़ा सा भी अगर कहीं उनका आकर्षण, प्रेम आकर्षण हो जाता है, उसी अवसाद में वो अपनी ज़िंदगी को ख़त्म कर लेते हैं। उनको पता ही नहीं होता है कि मेरी ज़िंदगी में मेरे अन्य लोगों के अलावा मेरे माँ बाप की, मेरे परिवार की भी कोई भूमिका है, उनका भी कोई स्थान है। मैं क्यों एक शुरू कम जानकारी वाले इंसान के लिए अपनी ज़िंदगी ख़त्म कर लेता हूँ? मैं क्यों प्रतियोगी परीक्षा में अगर निराश हो जाता हूँ तो उस निराशा से अपने आप को ख़त्म करने का प्रण कर लेता हूँ? मैं क्यों नहीं सोचता हूँ? कहीं ना कहीं इस पूरे दृष्टिकोण में, इस पूरे मामले में जो जड़ है वो है संयुक्त परिवार की भावना का ह्रास। दोस्तों पश्चिमी सभ्यता जो चलती थी वो चलती थी दाम्पत्य नीति, दाम्पत्य आधार पे, पति पत्नी और बच्चा। पर हमारी भारत की संस्कृति चलती थी वो चलती थी संयुक्त परिवार पे कि दादी दादा, माता पिता, बच्चे, बुआ, चाचा चाची, जो आठ दस लोगों के परिवार को परिवार कहा जाता था।
क्यों कोई संयुक्त परिवार अलग से कोई अवधारणा नहीं है, कोई संयुक्त परिवार और से कोई नाम नहीं है। इसी परिवार को परिवार कहते थे। आठ दस लोगों के परिवार को परिवार कहा जाता था और इसी को कहा जाता था संयुक्त परिवार। वो परिवार जो एक साथ त्योहार मनाता है, वो परिवार जो एक साथ खाना खाता है, वो परिवार एक साथ जो हर जिम्मेदारी को वहन करता है, वो परिवार एक साथ जिसमें प्रतिस्पर्धा नहीं होती, उसमें केवल केवल एकता होती है जीवन के हर संघर्ष में साथ रहने की। पर यहां पर पारिवारिक भावना का पता ही नहीं है। हम तकनीकी तो हो रहे हैं, पर उन तकनीक के साथ हम उन मूल्यों को छोड़ चुके हैं जो मूल्य कभी हमारी विरासत हुआ करते थे, ऐसे मूल्य जो हमारी कभी संस्कृति हुआ करते थे, ऐसे मूल्य जो कभी हमारी नैतिक आधार हुआ करते थे, पर उन सभी नैतिक मूल्य, नैतिक आधार को हम भूल चुके हैं, जिसका खामियाजा हम तो भुगत ही रहे हैं और भुगत रही है हमारे आने वाली पीढ़ी, जिसको पता ही नहीं कि अनुशासन क्या होता है, संस्कार क्या होते, संस्कृति क्या होती, विरासत क्या होती और संयुक्त परिवार के लाभ क्या होते हैं। आजकल आप सुनना होगा, अगर मामलों की बात करूं ऑटिज्म, दोस्तों ऑटिज्म कोई बीमारी है? ऑटिज्म एक समस्या है जो कि कहीं ना कहीं मेरा मानना है उसका कहीं ना कहीं एक जड़ जो है वो संयुक्त परिवार की भावना भी है। पहले देखा जाता था बच्चा पैदा होता था और एक साल में चलने भी चल लगता था, और बुआ चाची और दादा दादी के प्रेम के साथ साथ उनकी बोलचाल सुनते सुनते वो बोलने भी लगता था। पर आज अगर आप देखें और अगर एक अध्ययन करें तो अध्ययन में साफ आएगा कि आज के समय में बच्चा बड़ा लेट बोलता है। उसको जल्दी बुलाने के लिए फिर जो माँ पेरेंट्स होते हैं, जो माँ बाप होते हैं, उसको स्कूल में भर्ती कर देते हैं। सबसे बड़ी वजह सबसे बड़ी वजह यह है कि जब उसको पता ही नहीं होगा कि कौन कैसे क्या करना है, कोई इससे बोलेगा नहीं, पिताजी अपने चले गए, माँ अपनी चली गई और वो रह गया अकेले पालना गृह में या घर पर काम वाली बाई के सहारे। अब काम वाली बाई तो उसका ख्याल रख सकती है, उसको खिला सकती है, पिला सकती है, पर उसको अनुशासन नहीं देगी, ना उसको संस्कार देगी। उसको ये उसका चम्मच से खाया खाना खाया जाता है, पर खाना पालती बैठकर खाया जाता है। ये उसको केवल केवल उसके जो दादा दादी, चाचा चाची या बुआ लोग जो संयुक्त परिवार के अन्य सदस्य हैं वही दे सकते हैं। तो आप केवल केवल जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, पर जो आदमी के गुण हैं उनको प्रदर्शित करना, उनको बताना, बोलना, तमाम चीज़ें हैं, वो केवल केवल संयुक्त परिवार के कारण ही आ सकता है।
दोस्तों, जो भी बच्चा जन्म लेता है, चाहे वो विदेश में जन्म ले और चाहे वो हिंदुस्तान में जन्म ले, चाहे किसी भी देश में जन्म ले, उसकी पहली भाषा होती है वो होती है उसके आम जनों की भाषा। वो जिस परिदृश्य में अपनी आंखें खोलता है उसी परिदृश्य के हिसाब से वो बोलना शुरू करता है, उसी भाषा को अपनाता है। कोई भाषा वो जन्म से सीख के नहीं आता, हर भाषा को वो सुन के अपनाता है, हर भाषा वो सुन के ज्ञान लेता है और तब बोलना शुरू करता है। चाहे वो तमिलनाडु पैदा हो, चाहे उड़िया बोले, चाहे उत्तर भारत में हिंदी बोले, चाहे बुंदेलखंड में बुंडे बुंदेली बोले, और चाहे भोजपुरी बोले, और चाहे विदेशों में अंग्रेजी बोले। जो पारिवारिक सदस्यों से सुन लेता है वही वो बोलना शुरू कर देता है। और होता भी क्यों? क्योंकि जो उसको सुनना होता है वो सुनता है और उसके साथ वही उसकी जबान से वो चीज़ निकलना शुरू हो जाती है। उसको कहीं सिखाया नहीं जाता है कि आपकी भाषा हिंदी है कि उर्दू है कि मलयाली है कि तमिल है और कि अंग्रेजी है कि ब्रिटिश है। वो जो सुनता है वही सीखता है। तो यही मैं बता रहा हूं कि तर्ज है वो तर्ज तर्ज केवल और केवल आपके परिवार की भावना से ही उत्पन्न होती है। आज के बच्चे एकांत में रहते हैं। तमाम ऐसे मामले आए जो मोबाइल में कोई ब्लू ब्लू गिल जो गेम होता था उसकी तर्ज पे अपने आप को नुकसान पहुंचा लेते थे और कई तो लोग मर भी, बच्चे की मौत भी हो गई इस मामले में। क्यों? क्योंकि बच्चों के पास आज कोई साथी ही नहीं है, आज लोग ही नहीं है, मित्र ही नहीं है, परिवार का ऐसा कोई सदस्य नहीं है जो उनको देखरेख करे, उनके जो नैतिक मूल्यों में वृद्धि करे, उनके संस्कारों को बढ़ाए, उनको अनुशासन सिखाए, उनको सब पढ़ना, उनको नहाना, उनको तमाम चीज़ें ऐसी हैं कि क्या हमको करना है, कैसे आगे बढ़ना है। केवल और केवल पाश्चात्य संस्कृति के हम अनुयायी होते जा रहे हैं। जो खाना हमारा आज से जो हमारी पुरानी पीढ़ियां होती थीं, जो हम दाल रोटी चावल अचार और पापड़ में ढूंढते थे, वही आज हम खाना बर्गर और तमाम बड़ी चीज़ें फास्ट फूड आइटम में ढूंढते नजर आते हैं। और उसी को खा के बड़े खुश भी होते हैं कि हाँ हम प्रगति कर रहे हैं। पर वो प्रगति नहीं, केवल एक, एक और एक छलावा है। वो आपकी एकांतता का केवल एक हिस्सा है, क्योंकि आपको पता ही नहीं है कि आप क्या करने जा रहे हैं और क्या खा रहे हैं और किस माहौल में आप जी रहे हैं। कि जब तक आप अपने आप को ये दिखाएंगे नहीं कि मैं किस प्रकृति में जी रहा हूं, तब तक उसका उद्देश्य का निराकरण, उस समस्या का निराकरण हो ही नहीं सकता है। अगर आज इस समय जिस तरह से सामाजिक रूप से परिवारों का विघटन हो रहा है, उसकी केवल और केवल वजह है कि हम पाश्चात्य संस्कृति के आधार पर केवल और केवल दाम्पत्य नीति या दाम्पत्य प्रथा पर चल रहे हैं।
जब तक अगर आप उस प्रथा को, उस नीति को नहीं बदलेंगे, तब तक आपके सुधार नहीं हो सकते हैं। मैं मानता हूं विकास जरूरी है, मैं मानता हूं अन्य देशों में जाके काम करना जरूरी है, मैं मानता हूं अपनी रोजी रोटी चलाना जरूरी है। नौकरी अगर आपको अपने गांव में नहीं मिलती तो आप शहर जाएंगे, पर उन शहर जाते समय भी आप अपने कुछ पल आपको अपने परिवार के साथ बिताने होंगे। आपको अपने माँ बाप के साथ भी रहना होगा या उनको अपने साथ रह, बुलाना होगा, तभी तो संयुक्त परिवार बन सकेगा। तभी तो आपके बच्चे समझ पाएंगे कि दादा दादी का प्यार क्या होता है, तभी तो समझ पाएंगे सुपाच्य भोजन क्या होता है, तभी तो समझ पाएंगे परंपरा क्या होती है, कभी समझ पाएंगे संस्कृति क्या होती है। जब तक आप अपने परिवार को एकजुट नहीं करेंगे, एकता में नहीं लाएंगे, तब तक हमेशा ही रिश्तों में प्रतिस्पर्धा बनती रहेगी और जो पीढ़ी देखती है उसी का अनुसरण करती है। अगर पीढ़ी में हम अपनी पीढ़ी में उसको प्रतिस्पर्धा दिखाएंगे तो आने वाले भविष्य में वो, वो, वो भी अपने परिवार के अन्य सदस्यों के साथ प्रतिस्पर्धा करता ही नजर आएगा। वहां पर एकता की भावना नहीं होगी। इसलिए सबसे पहले हमको अपने पारिवारिक मूल्यों को एकजुट करने के लिए संयुक्त परिवार की भावना पर चलना होगा। और ये भावना आपको कोई गवर्नमेंट नहीं सिखाएगी, आपको कोई संगठन नहीं सिखाएगा, आपको कोई लोग नहीं सिखाएंगे, आपको बाहरी दुनिया नहीं सिखाएगी, आपको ये खुद सीखना होगा। आपको इसके लिए सबसे पहले अपने परिवार के बड़े बुजुर्गों के प्रति अपनी जो जो आदर सम्मान जो पूर्वज हमको दे के गए हैं, जो पूर्वज हमको मूल्य दे के गए हैं, उसी कसौटी, उसी पहलुओं को समझना पड़ेगा। और अपने पूर्वजों को जो <clears throat> जो ठीक है, जो आपको अगर अपने आप को, उस पीढ़ी को, आने वाले भविष्य को बेहतर करना है तो आपको अपने परिवार की उन जिम्मेदारियों को निभाना होगा। आपको अपने परिवार की उन पहलुओं को समझना होगा। आपको हर वो कुछ समझना होगा जो आपके संयुक्त परिवार के विघटन के कारण है। आपको अगर अपनी पीढ़ी को आगे बढ़ाना है, अपनी पीढ़ी को आगे लेके जाना है, तो उनको संयुक्त परिवार की भावना को समझाना होगा। क्योंकि अगर जो आप करेंगे वही कल भोगेंगे। अगर आज आप अपने माँ बाप से दूर रहेंगे, अगर आज अपने माँ बाप से आप अलग रहेंगे, तो भविष्य में आपको भी इसी परिस्थिति का सामना करना पड़ेगा। अगर आज आपके माँ बाप वृद्धाश्रम में रहेंगे तो आने वाले समय समय में आप भी उसी वृद्धा आश्रम में पाए जाएंगे, क्योंकि जैसी करनी वैसी भरनी। इसलिए संयुक्त परिवार की भावना को ही साथ लेकर हम आने वाले भविष्य को बेहतर कर सकते हैं और खत्म कर सकते हैं आने वाली पीढ़ी की वो एकांतता को, जिसमें वो मोबाइल में अपनी जिंदगी को ढूंढ रही है, जिसमें वो गेम में अपनी जिंदगी को ढूंढ रही है, जिसमें वह हुक्का बार में अपनी जिंदगी को ढूंढ रही है, जो उसकी जिंदगी नहीं है। उसकी जिंदगी है उसका परिवार, उसकी जिंदगी है उसके माँ बाप, उसकी जिंदगी है उसका भविष्य।
तो अगर जब तक हम अब संयुक्त परिवार की भावना को लेकर नहीं चलेंगे तब तक हम अपने आप को भी और अपने आने वाली पीढ़ी को भी एक कष्ट में भविष्य में ढकेलते नजर आएंगे। तो शुरुआत हमको आज से ही करनी पड़ेगी। जब तक हम शुरुआत नहीं करेंगे तब तक हम भविष्य को बेहतर नहीं कर सकेंगे। तो आज अपने इस कार्यक्रम के माध्यम से मैं तमाम उन लोगों से बात कहना चाहता हूं कि आप सभी लोग सबसे पहले संयुक्त परिवार की भावना को समझिए और अपने माँ बाप को संग रहिए, तभी आपकी आने वाली पीढ़ी भी माँ बाप के अर्थ को समझ पाएगी, परिवार के अर्थ को समझ पाएगी और वो एकांतता के माध्यम से कभी भी अवसाद की शिकार नहीं होगी। जैसे हमेशा जिंदगी में आपने हर युद्ध विजय किया है, आपकी आने वाली पीढ़ी भी हर युद्ध में विजय करती नजर आएगी। मेरा आपके अपने कार्यक्रम से माध्यम से आप सभी लोगों से ये निवेदन है कि संयुक्त परिवार की भावना ही भारत की संस्कृति थी और भारत की विरासत थी और भारत की वो आधारशिला थी जो ही जिससे ही पूरे नए भारत का निर्माण हो रहा है। तो दोस्तों, आज की इस विषय के साथ मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।